आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आशा करती हूँ आप सब्सक्राइब होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे जितना भी पार्ट आपके साथ रेजोनेट करेगा उतना रखेगा बाकी का छोड़ दीजेगा आप और आपके पार्टनर जिस भी जेंडर के हैं इस डिडिंग को देख सकते हैं अगर आप लोग पर्सनल सेशन्स बुक करना चाते हैं तो स्क्रीन पर नंबर है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वाटसेफ ग्रूप का लिंक है आप लोग ग्रूप जॉइन कीजिए और अपने पर्सनल सेशन्स आप बुक करवा सकते हैं बड़ आपको ध्यान रखना है पर्सनल सेशन्स पेड होते हैं चार्जिबल होते हैं सो तब भी आप लोग वहाँ पर मैसेज कीजिएगा चले शुरू करते हैं इस रीडिंग को और देखते हैं क्या बता रहे हैं ये कार्ट आप लोग के बारे में इंस्टेग्राम, यूटीब और फेस्बुक आप किसी भी सोशल मीडिया पर जाकर के हमें जॉइन कर सकते हैं इस रीडिंग को शुरू करूंगी So I am happy, healthy, beautiful, smart and a powerful person I want love, peace, money and success in my life So all the divine energies, Bajangbali, universe angels, please बताएए क्या कुछ है व्योड़स की लाइफ में So कुछ आपके energies यहाँ पर check करते हैं, third party के energies चेक करेंगे और आपके partner के energies भी check करेंगे और लास्ट में आएगा guidance जो बहुत जादा जरूरी है, skip नहीं करना है आपको वीडियो को चलिए शुरू करते हैं इस reading को और मैं spread करना start कर रही हूँ, connect हो जाएगे cards के साथ आपके wishes, आपकी manifestations, comment box में जरूर लिखेगा, आप लोग क्या चाहते हैं, आपकी love life में, career life में, personal life में, professional life में, okay so manifestations लिखेंगे तो जरूर पूरी होगी, so start करते हैं, okay, so first card ही यहाँ पर justice का card आ गया है, okay so Libra अतुला राशी सबसे prominently निकल करके आई है, okay, so चलिए और card spread देते हैं, okay next आया है devil का card, मकर, Capricorn राशी, prominently आ गई है, nine of sword, Gemini, Libra, Aquarius, Mithun, तुला, कुम, राशी, ace of cups, Cancer, Pisces, Scorpio, Courtney, Investic, राशी two of sword आया है यहाँ पर, seven of cups, okay four of wand, Aries, Leo, Sagittarius, Mish Singh, धनु, राशी आई है, seven of wand आया है, okay ten of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Virashab, Kanya, मकर, राशी आई है, six of cups, okay judgment का card भी आगया है, last देख लेते हैं, three of sword का card आया है, so देखें, यहाँ पर आया है, कुछ आपके energies निकल करके, क्या हो रहा है यहाँ पर, so देखें, सबसे पहली बात तो यह कि, आपके मन में, आपके partner के लिए, बहुत बहुत जादा मुझे पयार यहाँ पर दिखाई दे रहा है, आप में से कई लोग आज भी ऐसे हैं, जो इतनी, इतना सब होने के बाद, भी इतनी सब बाते होने के बाद, भी कही ना कहीं आपके दिल में बहुत जादा पयार है आपके partner के लिए, अगर आप लोग manifest कर रहे हैं तो reunion लिखेगा आप में से जितने लोग reunion चाहते हैं वो, ठीक है, तो देखो आपने caring, आप हमेशा से care करते रहे हो, आपने, आपने हर possible कोशिश की, प्यार देने की कोशिश की, साथ देने की की कोशिश की, भरोसा दिया, सब कुश दिया, आपके life में, की आपके लिए प्यार ही सब कुछ था, आपके लिए यह partner ही सब कुछ था, ठीक है, आपने कहीं न कहीं, अपनी दूनिया इस partner को मान लिया था और आपको और कुछ दिखाई नहीं दे रहा था ठीक है आपने कभी सोचा भी नहीं था कि इस तरीखे की चीज़े भी life में हो सकती हैं यह आपको धूपा दे सकता है और यह partner आपको ऐसा लग रहा था कि डिवाइन ने भेचा है उपर वाले ने आपका ये साथ दिया है तो ये कहीं ने कहीं आपको ये विश्वास हो गया था कि इसके अलावा अब और कुछ मुझे इस लाइफ में नहीं चाहिए या ये ही सब कुछ मेरी दुनिया बनके रह गया है सो देखो यहां पर बहुत सारी ऐसी चीजे है जो आपकी एमोशन के साथ यहां पर गेम प्ले किया गया है ठीक है यहां पर बहुत आप लोग को ब्लॉकिज़ दिये गए है आपका रिलेशन्शिप तोड़ा गया है आपकी शादी शुदर जिन्दगी तोड़ी गई है आपके भरोसे को तोड़ा गया है और कहीं न कहीं यह रिलेशन्श जो है इसने आपके पार्टनर ने आपको बेइमानी के साथ आपकी लाइफ हॉरिबल बना दिया है ठीक है यहां पर धोके की वज़े से आपने अपनी लाइफ में बहुत ज़ादा प्राप्लम्स फेस की है इस रिलेशन्शिप में बहुत ज़ादा गिल्ट भी हो रहा है आपको बहुत ज़ादा दुखी है बहुत ज़ादा परिशान हो रहे हुदा इतने ज़ादा डिफ्रेंसिस creator चुके हैं आप दोनों के बीच में की ये अब ये रिलेशन्शिप आपके लिए टॉक्सिक हो गया है तो बहुत रो रहे हो आप ठीक है बहुत जादा स्वीपलेस नाइट्स हो गई है दिन में रात में चैन नहीं आ रहा है फीरिंग्स अब कही न कहीं हर्ट हो चुकी है अब आप विश्वास करना चाहो तो भी नहीं कर पा रहे हो राइट ये जो भी आपकी लाइफ में थर्ड पार्टी सिचुएशन आई है ये बहुत जादा डेविल है इसका जो नेचर है इसका जो केरेक्टर है वो डेविल चाहिए बहुत नेगेटिव हो गया आपके लिए कुछ सोचने समझने की शक्ति आपके पार्टनर की चली गई जो उन से कराया गया जो उनको समझाया गया जो उनकोproduct किया गया वोई आपके partner को समझ में आया और वो ही कही न कहीं नोने आपके साथ किया है right so काफी कुछ चीज़र यहां पर change हुई है इस third party के आने के बाद यह third party बहुत-बहुत जादा toxic है बहुत जादा नेगिटिव विटी से भरी हुई है पूरा टाइम इस थर्ड पार्टी के दिमाग में यही सब चलता रहता था कि आपके पार्टनर को आपसे अलग कैसे करें आप में से कई लोग ऐसे हैं जो आज भी बहुत जादा डिप्रेस्ट हैं है ना रिलेशन में प्रॉब्लम है हेल्थ काफी जादा खराब हो रही है कहीं आने जाने के लाइक नहीं हैं आप ठीक है उसने आपका सब कुछ बिगाड़ दिया बिल्कुल बरबाद कर दिया आपक का कार्ड और जज्ज्डिमेंट का कार्ड दोनों ही कार्ड यहां पर आये हैं रैट सो क्लेम कीजिएगा जस्टैस जो जेंके कर्मिक्स बहुत जल्द इनकी तरह आते हुए दिखाई दे रहे हैं इनकी लाइफ में भी ब्लॉकेज आते हुए दिखाई दे रहे हैं अब यहाँ पर इनकी जो भी यह लोग इन्लोगों के छीना है आप से वो सब इनसे छिन जायेगा अब इश्वर बांदेंगे यह पर आपने कहीं नपई प्रे किया होगा कर्मा विष्वर बादेंगे इनकी हेल्थ फाइनसेज इनकी फैमिली तक इनको छोड़ देगी और अब इनको ही लोने के लिए कोई भी राष्टा मिलेगा ने इनको बहार निकलने के लिए कोई जीजरी या आपके पार्टनर के घरबाले दुखी ओचुके है इस थर्ट पार्टी की जूचेक है क्यों क्यों क्योंकि थर्ड पार्टी भी कहीं न कहीं अपने किसी से मिल किसी पुराने साथी या किसी पुराने दोस्त से मिलती है जिसकी वज़े से आपके पार्टार को अब तकलीफ होने लगी है अब उनकी लाइफ में भी बहुत सारी चीज़े ऐसी होने लगी है जो आपकी दुखों का एसास अब उनको हो रहा है अब माफ नहीं करेगी उनिवर्स इनको सेम वोई सा फेस करना पड़ रहा है इनको चैलेंजिंग टाइम जो आपने फेस किया आपकी कोई गलती नहीं थी ना आपकी कोई इंटेंशन गलत थी आपने ट्रस्ट किया था इनके उपर तो आपको चैलेंजिंग टाइम फेस करने दिया आपको चैलेंजिंग टाइम दिया अब इनको भी सेम चीजे फेस करनी पड़ेंगी आप भले ही माफ कर दो हो सकता है आप में से कई लोगों ने माफ कर भी दिया हो कि आप अपने दिल पर अब बोज नहीं रखना चाते अब आप इसको याद भी नहीं करना चाते लेकिन चीजें यहाँ पर यूनिवर्स में तो घूम रही है न तो वो बैकफायर तो होंगी है न बहुत जब इनको इसका कर्मा मिलने वाला है इनका भी पार्टनर इनको छोड़के चला जाएगा स्पाउस छोड़के चला जाएगा है न इसको भी रोना पड़ेगा इसको भी रोना पड़ेगा इसके उपर भी लोग हसेंगे इसको भी क्राइसिस जेलने पड़ेंगे इसको इसका भी दिल तूटेगा अगर आपका फाइदा उठाया है न तो प्रॉब्लम इसको भी फेस करने पड़ेगी समय जरूर आएगा इनकी लाइफ में, बदलेगा जरूर और ये तकलीफ इनको भी जेलनी पड़ेगी आपके जैसे इनोसेंट इनसान, आपके जैसे भोले भाले इनसान के साथ इन्होंने गलत गेम खेला है आपकी इंसर्ट किये ना सब के सामने अब इनकी इंसर्ट होगे सब के सामने पूरा कठा चिटा खुलेगा इनका सब के सामने जो कर्मा इनको हिट करेगा न यहाँ पर ये बच भी नहीं पाएंगे उससे कंडिशन्स डाउन पर डाउन होती चली जाएंगे और आप आप बहुत जादा भी आप नाराज हो गुसे में हो आप रो रहे हो आप परिशान हो ये चीज़ इनको पता है और लेकिन ये जो थर्ड पार्टी है ना ये बहुत जादा वाने पुलेटिव है ठीक है अपने मगर मच के आसो दिखा दिखा कर अपनी बातों में फसा फसा कर आपके पार्टनर को इसने अपनी तरफ किया था अब ये कही न कहीं चीज़े बदल रही है है ना अब आपके पार्टनर को भी अक्कल आ रही है कि ये थर्ड पार्टी रिलायवल नहीं है ना ही लॉयल है क्योंकि लॉयल्टी की तो इसने सारी सीमा तोड़ी ना अब किसी और के साथ भी मिलने लगी है यह थ्यूर्ट पार्टी कि अब आपके पार्टनर को भी एहसास हो रहा है कि चीजे पहले जैसी नहीं है जैसी उन्होंने सोची थी वैसी तो नहीं है इनकी लाइफ भी अप जैसे यह सोच करके गए थे वैसी तो है नहीं ठीक है वहाँ जादा बदल रही है चेंजेसं आ रहे हैं इनकी लाइफ में भी और सपने अब ऐसे लग रहे हैं कि बहुत जादा स्टगल करना पद रहे हैं इनको सवर्ड पाड़ी के साथ बहुत जादा स्ट्रगल करना बढ़ रहा है क्योंकि डेविल है ना डेविल अपना नेचर नहीं बदलता दूसरों का दूसरों की जिन्दगी खा जाता है देखते और क्या रहा है दमून आया है सी है ना पाइसीज मीन राशी प्रॉमिनेंटली आगे अब इनको डर लग रहा है अब यह घ प्रेस कैसे करेंगे अब लोग हसेंगे इनके ऊपर यह आपके पार्टनर को अब एसास हो रहा है यह ना सी सिक्स ओफ सौर्ड ऐसे संबंदर में जाकर के फस गई है ना इनकी नाव कि अब बस डूबना ही बचा है यही कर्मा है यही आ रहा है आपको ब्लैक्मेल किया ना आपको एमोशनल ब्लैक्मेल किया ना और अब देखो इनकी हालत क्या हो रही है अब इनकी नईया खुद ही गोते खा रही है रूप जाएगी King of Cups अब याद आ रही है आपकी अब याद आ रही है आप सोच रहे हैं आपके बारे में अब जानना चाह रहे हैं आपके बारे में कि आप कहा हो और क्या कर रहे हो कितने मतलब ही हैं ये लोग, कितना भरा पड़ा है, मतलब इनके अंदर बेइमानी कितनी भरी पड़ी है, सिर्फ अपने बारे में सोचना है, सिर्फ अपनी जिंदगी के बारे में सोचा, आपके बारे में सोचा भी नहीं, आपकी ना खुशियों के बारे में, ना दुख के ऎसलिमारे बारे बैं कहां जाओगे कैसे रहोगे क्या करोगे कुछ सोचा बस अपनी अपनी धुन में अपने खुशियों के लिए खुद को जो अच्छा लगा वो किया ऐसे लोगों है यह हैंग मैं ऐसे लोगों के लिए आप सेक्रिफाइस कर रहे हैं ऐसे लोगों के लिए आप रो रहे हैं अपने बारे में बिल्कुल नहीं सोच रहे हैं अपने बारे में क्या करना है दम घुट रहा है आपका प्रिशान हो रहे हैं ऐसे लोगों के लिए जिन्हों ने आपके परसड नहीं सूचें किया हो रहा है कि इंग ऑफ कपप अब इनकी अकल ठिकाने आरी हैं अब जब उल्टे टंग गए है अब इनको इनकी अकल ठिकाने आरी है अब आपके बारे में सोचते हुए दिखाई दे रहे, अब इनको अपनी गल्टियों के एसास भी होता हुए दिखाई दे रहे अब इनको समझ में आ रहे हैं कि आपने क्या किया इनके साथ, आपने कितना कुछ दिया इनको अब वो आपको वापस पाना चाते हैं सो अगर आप लोग move on कर चुके हैं तो लिखे ज़रा move on और आप चाते हैं new partner तो लिखे न्यू partner और आप चाते हैं reunion तो लिखेगा reunion आप चाते कर्मा तो लिखेगा कर्मा comment box में लिखते जाए भर दीजे comment box को कभी ये कही से देखे तो इसको पता चले है ना minor wand अब आपको देखते रहते हैं सब तरफ से ठीक है कर्मा का डंडा पढ़ रहा है ना कर्मा का डंडा पढ़ गया दोनों के उपर बहुत बुरा अकल ठीकाने आरी है अब अब आपको देखते रहते हैं सब जगा क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो कहाँ पर हो आगे बढ़ चुके हो कि नहीं बढ़ चुके हो कि आज भी रो रहे हो पर आने की हिम्मत अभी नहीं है क्योंकि थर्ड पार्टी है ना अभी जब ये बरबादी होएगी जब इनका रिष्टा खतम होगा और तब ये थर्ड पार्टी को ब्लॉक करेंगे और अभी तो फिलाल तो ये कुछ solution निकालना चाहरे हैं कुछ शान्ती चाहरे हैं अपने जिंदगी के अंदर कुछ चाहते हैं ऐसा जो सब कुछ कुछ थीक हो जाया कुछ बदल जाये और ये आपको अपने जिंदगी में वापिस ला पाए कुछ इस तरह के थौर्ट्स इनके मन में चल रहे हैं कि अन्य बट कार्मिक्स ने सारी कर्मा ने सारी अकल ठिकाने लगा दिये आप कुछ आपके लिए गाइड़न्स लेते हैं डिवाइन प्रीज गाइड़न्स दीजे बने रहीएगा लास्त तक गाइड़न्स बहुत ज़रूरी है आप मेंसे कई लोग बहुत तूटे हुए ह आप मेंसे कई लोग आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं तो गाइड़न्स बहुत ज़रूरी है प्लीज डिवाइन गाइड़ कर दीजे वाव चेंज चेंज का कार्ड सबसे पहले आया है सबसे पहले अपने को बदलो इस दुनिया के हिसाब से बदलो किसी के लिए बहुत रोए हो अब इस पार्टनर की उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है ठीक है सो यहाँ पर बदलाव की जरूरत है रोने दोने वाले स्टेटस लगाना बंद करो ठीक है अगर आपने स्टेटस में रोना दोना कुछ लगा रखा है न या कुछ इससी फोटो या फिर कुछ ऐसा अपने डीपी लगाया हुआ या कुछ भी ऐसा फेस्बुक पर डाल तो बंद कर दो इनको बिल्कुल यह समझ म दुख से भरी हुए नहीं है अब आप स्ट्रॉंग हो गए अब आगे वर्डर अपने लाइफ में यह चीज का हैसास कर वाओ इनको जेलस फील कर आओ इनको इग्नोर करना सीखो सो बदलाव ले कर आओ पीछे भागना नहीं है चेंज करो दुनिया में बहुत कुछ है आग पीछे भागना बंद करो एक साइड से सिर्फ प्यार हो सकता है रिलेशन्शिफ नहीं चल सकते प्यार सिर्फ अगर आपकी तरफ से है तो रिलेशन होता है एकोलोस होते हैं और वो कुछ नहीं है उन जो नहीं हो लेकिन क्या कर रहे हो कि अगर वो नहीं है तो बस अब जिन्दिगी खतम दुनिया खतम, दुनिया बरबाद क्या दुनिया सिर्फ वो ही है अगर आपने सिर्फ उनको इदुनिया बना रखा है तो बिल्कुल बरबाद लेकिन जरा आसपास देखो पैरेंट्स है, माबाप, भाई, बेन और भी रिष्टे हैं जो आपसे प्यार करते हैं और भी रिष्टे हैं जिनको आपकी जरूरत है या जिनकी आपको जरूरत है सो सब को थोड़ा-थोड़ा बाट दो ठीक है? ये दुनिया सब को थोड़ा थोड़ा बनाओ तो अगर एक हिस्सा चला भी गया तो इतनी तकलीफ नहीं होगी सो ट्रांस्वेशन बहुत जरूरी है देखो बदलाव जीवन है है ना? तो अपने अंदर बदलाव लाना बहुत जरूरी है पॉजिटिव थौट्स लाना बहुत जरूरी है अवेरनेस, अवेर हो जाओ, अपने को गिराना बंद करो इनके पैरों में अपनी वैल्यू करना सीखो, सेल्फ वैल्यू, सेल्फ केर करना सीखो अवेर हो जाओ थोड़ा सा दुनिया में क्या चल रहा है अपनी importance आपने इतनी गिरा दिया है कि इन लोगों को ऐसा लगता है कि भाई आपकी तो कोई value ही नहीं है आपको disrespect कर लो, आपकी insult कर लो, आपसे कुछ भी कहलो, आपको कोई फरक ही नहीं पड़ता, आप फिर भी पीछे-पीछे भागते हो आप फिर भी इनके बारे में सोचते हो और फिर भी आप इनके लिए अच्छा ही मांग रहे हो तो ये आपकी value गिरा दी है आपने, खुद ने गिरा दी है आप ये समझो कि ये awareness लेकर आईए आप अपनी जिंदगी के अंदर, अपने दिमाग के अंदर कि आप आपके लिए important हो, self-care ज़रूरी है You are the most important person for yourself, ना कि और कोई है ना, जब आप बहुत सालों बाद आगे जा करके देखोगे ना, तीन साल, तीन साल, चार साल, पांच साल बाद जब आप आगे जा करके देखोगे और पीछे मुड़क के देखो गई यह समय याद करो तो आपको लगई अर यह क्या बेफकूफी हो रही थी मैं यह क्या कर रही थी आ आज दको मेरी जिंदगी और मैंने क्या बना रही थी किसी के पीछे पांगलों की तरह रोना धोना सबकु चल रहा था तो यह चीज астurning समझो आपको जेल केदी या पिंजने में बंद पंची नहीं हो आपको ये समझना पड़ेगा यह आसमार आपका भी उतना ही है जितना इन लोगों का ये दुनिया उतनी ही है जितनी इन लोगों की आपकी खुशियां उतनी ही important है जितनी इन लोगों कि अगर इन्होंने आपकी value नहीं की तो आप क्यों करते हो अगर इन्होंने आपकी जिंदगी को छोड़ दिया तो आप क्यों इनके बीचे भाग रहे हो इनको आपकी value नहीं है आपको इनको आपकी इसको आपकी इंडिविजुवल लाइफ इंपोर्टेंट है आप ऐसे इंसान इंपोर्टेंट हो इतनी वैलियू इनको दे रहे हो जिसको आपकी वैलियू ही नहीं है तो उतनी वैलियू खुद को देखे देखो आप कहां से कहां पहुंचोगे लाइफ में आगे बढ़ो कुछ किसी मकसद के लिए आये हो प्लेफुलनेस का कार्ड आया है ठीक है अब अपनी जीवन को आगे बढ़ाओ खुश रहना सीखो लाइफ में बहुत कुछ है ठीक है सिर्फ दुख नहीं है खुशियां भी है maturity का कार्ड आया है तो थोड़ी से maturity लेकर के आईए अपने अंदर है ना सिर्फ यही आपकी जीवन का कोई मकसद नहीं है सिर्फ एक इंसान आपकी जीवन का मकसद नहीं हो सकता आपकी लाइफ में कुछ तो होगा ना आपका गोल कुछ तो आपके जिंदीगी का मोटिव होगा new vision लेकर के आईए नई सोच लेकर के आईए successful बनने की कोशिश करो practical होने की कोशिश करो clarity लेकर के आईए अपनी दुनिया में अपने दिमाग के अंदर की आपके लिए क्या ज़रूरी है control control करो पीछे पीछे भागना नहीं है control करो ठीक है तो अपने emotions को control करो सब करने को हमेशा तयार मत रहो सब उनके हिसाब से करोगे तो खुद को नीचा ही नीचा गिराते जाओगे खुद की इंसल्ट करवाते जाओगे खुद को डाउन करते जाओगे अपनी value खतम कर दोगे तो अपने को नीचे गिराना बंद करो किसी इंसान को इतनी importance नहीं देनी की ज़रूत है कि वो आपको यह बरवात कर दे है ना किसी के सामने अपनी value नहीं गिरानी है so control your emotions, sorrow, इतना दुखी होनी की ज़रूत नहीं है ठीक है, दुनिया में बहुत सुख है, बहुत कुछ है करने के लिए बहार निकलो इस दुख से, इस दर्ट से आसपास देखो, माबा, भाई, बहुत लोग ऐसे हैं दोस्त, बहुत लोग ऐसे हैं जो आप से बहुत प्यार करते हैं, तो सिर्फ एक इंसान के जानने से इतना दुखी होनी की ज़रूत नहीं है, आपके innocence के साथ कोई खेल ना जाए, आप मासूम हो, आपको मासूमियत तो ठीक है, जरूरी भी है, लेकिन अपने लिए काम करो, अपने खुद से प्यार करो, अगर यह आपके पास वापस आते भी है, आप रियूनियन चाहते भी हो, तो अपने लिए पहले सोचना, क्या ही आपके लिए इंसान सही है, क्या वापस आपको इसको accept करना है या नहीं करना है, क्योंकि कर्मा जब पढ़ेंगे ना, इनके सिर्फे तो सारी अकल ठिकाने तो आई जाएगी, आपके value करना सीख जाएगे, सब सही गलत सामने आ जाए तो यह थे आज के card, यह थे आज की reading, यह थे आज की guidance, I hope आपके साथ resonate की होगी, like कर दीजेगा, share कीजेगा, हो सकता है, इस reading की जरुत और किसी को हो, किसी और को positivity चाहिए, तो share कीजेगा, subscribe नहीं किया है, तो कर लिजे, कर लिया है, so thank you so much, बर्जंग बली का, universe का, injures का, thank you करना नहीं भूला है, claim जरू कीजेगा, triple one